Question new vacancy Bihar police के लिए शानदार प्रैक्टिस सेट, इसको अवश्य देखें। ये सारे क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन की शुरुआत को कर रहे हैं, देख रहे हैं कि यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी? 24 फरवरी 1945, 24 दिसंबर 1948 को, या 16 नवंबर 1945, या 11 दिसंबर 1946 को। तो दोस्तों इसका सही आंसर बताएं कि सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा option number C is right answer. चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। इस क्वेश्चन की बात करें, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस, ओस्लो, रोम या इस्तांबुल। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से बताएं। तो सही आंसर होगा option number A is right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि खरीफ की फसल कब बोई जाती है? मार्च अप्रैल में, नवंबर दिसंबर में, या जून जुलाई में, या अक्टूबर नवंबर में। तो दोस्तों इसका सही आंसर बताएं क्या होगा। तो दोस्तों आप आंसर भी चुन लिए होंगे, करेक्ट आंसर होगा जून जुलाई इज राइट आंसर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि खरीफ की फसल कब काटी जाती है? जून जुलाई में, मार्च अप्रैल में, अक्टूबर नवंबर में, या जनवरी फरवरी में। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option number C is right answer. दोस्तों ये सभी बिहार पुलिस से संबंधित आपका एग्जाम जो होने वाला है इसमें ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप देख रहे हैं भारत का प्रथम वायसराय कौन था? William Bentinck, Robert Clive, Lord Wellesley या लॉर्ड कैनिंग। तो दोस्तों इसका सही आंसर बताएं कि आंसर क्या होगा। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा option number D Lord Canning is right answer. इस क्वेश्चन की बात करें कि कंप्यूटर भाषा फोरट्रान किस क्षेत्र में उपयोगी होती है? व्यवसाय में, रेखाचित्र में, विज्ञान में या वाणिज्य में। तो दोस्तों इसका जल्दी से बताएं कि सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी विज्ञान इज राइट आंसर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि कंप्यूटर भाषा कोबोल किसके लिए उपयोगी है? व्यवसायिक कार्य के लिए, ग्राफिक कार्य के लिए, वैज्ञानिक कार्य के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आप जान गए होंगे। तो करेक्ट आंसर होगा option number A is right answer. Next question को देख रहे हैं कि डॉक्टरियन लैप्स ऑफ नीति किसने बनाई थी? तो लॉर्ड कर्जन ने, लॉर्ड माउंटबेटन ने, लॉर्ड डलहौजी ने या लॉर्ड क्लाइव ने। तो दोस्तों जल्दी से बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो आप आंसर भी चुन लिए होंगे। दोस्तों करेक्ट आंसर होगा आपका option number C is right answer. Next question की बात करें कि निम्नलिखित में किस कोशिकाओं में नाभिक नहीं होता है? मूल रोम कोशिका में, लाल रक्त कोशिका में या प्लेटलेट्स में या मोनोसाइट में। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा बताएंगे। तो करेक्ट आंसर होगा option number A is right answer, मूल रोम कोशिका इज करेक्ट। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वह सबसे छोटा जीव कौन सा है जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ हैं? तो विषाणु, जीवाणु या माइकोप्लाज्मा या बैक्टीरिया रेफ्यूज। तो दोस्तों इसका सही आंसर आप चुन लिए होंगे। करेक्ट आंसर होगा option number C is right answer. इस क्वेश्चन की बात करें कि मुगल सम्राट हुमायूं का मकबरा कहाँ है? काबुल में, दिल्ली में, शाहदरा बाग में या खुलदाबाग में। तो दोस्तों इसका सही आंसर आप चुन लिए होंगे। तो करेक्ट आंसर होगा option number B is right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ है? मनीला में, वाशिंगटन डीसी में, न्यूयॉर्क में या जेनेवा में। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option number B is right answer.
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि बंगाल सत्य विनिमय अठारह सौ उनतीस भारत के किस गवर्नर जनरल द्वारा लाया गया था? तो Edward Law, Lord William Bentinck, Sir Henry Hardinge या विलियम बटरवर्थ विले। तो दोस्तों इसका सही आंसर आप चुन लिए होंगे। करेक्ट आंसर होगा option number B Lord William Bentinck is right answer. दोस्तों क्वेश्चन को देख रहे हैं कि विज्ञान से है, निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है? पदार्थ के कण अस्थिर अवस्था में होते हैं, पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं, पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होते हैं। तो ये चार ऑप्शन में से दोस्तों आपको सही आंसर बताना है कि कौन सा कथन गलत है या गलत कथन निकालने के लिए कहा रहा है। तो ये भी आपका सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो ये आंसर जो गलत है तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए आपके लिए सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, निम्न में कौन न तत्व है और ना ही यौगिक है? क्या वायु, जल, पारा या नमक? तो आप बता सकते हैं, जल्दी से कमेंट करें कि सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आप जान लिए हैं, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वायु is right answer. Next question की बात करें कि स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? राजाजी, लॉर्ड माउंटबेटन, राजेंद्र प्रसाद या लॉर्ड वेवेल? तो दोस्तों ये करेक्ट, ये भी भी आई क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन तो एग्जाम में पूछा ही जाएगा। दोस्तों करेक्ट आंसर आप चुने हैं तो करेक्ट आंसर होगा option number B is right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? कोशिका, ऊतक, अंग या राइबोसोम? तो जल्दी से बताएं कि सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आप आंसर भी चुन लिए होंगे, करेक्ट आंसर होगा option number A is right answer. दोस्तों क्वेश्चन आपके पास नेक्स्ट आ चुका है, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसी के लिए आपको हम शेयर कर रहे हैं, जल्दी से इसको देख लें। हवा महल का निर्माण किसने किया था? तो महाराजा भगवत सिंह ने, महाराजा जगजीत सिंह ने, महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने या महाराजा जसवंत सिंह ने? तो प्यारे दोस्तों सही आंसर को बताएं, चुने कि सही आंसर क्या होगा। दोस्तों आप आंसर चुन दिए, करेक्ट आंसर होगा option number C Maharaja Sawai Pratap Singh is right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि जयपुर में हवा महल का निर्माण किससे हुआ है? सफेद और हरे रंग के संगमरमर से, ग्रेनाइट से या लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से या समान चट्टानों से? तो दोस्तों इसका सही आंसर आप चुन लिए होंगे, तो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से जयपुर में हवा महल का निर्माण किया गया था। तो ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप देख रहे हैं कि किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने समाजवाद को भारत की समस्याओं को हल करने की कुंजी बताया? तो फैजपुर अधिवेशन उन्नीस सौ सैंतीस या लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ छत्तीस या लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। तो दोस्तों जल्दी से बनाएं सही आंसर क्या होगा। प्यारे दोस्तों आप इसका आंसर भी चुन लिए होंगे, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लखनऊ अधिवेशन is right answer. दोस्तों क्वेश्चन आपके पास है कि इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन में, लियोन में, बॉन में या मॉन्ट्रियल में? तो दोस्तों आप इसका आंसर जल्दी से बताएं, तो सही आंसर होगा option number B Lyon is right answer. Next question को देखने, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आती है? चंद्र ग्रहण के समय, सूर्य ग्रहण के समय, नक्षत्र ग्रहण या पूर्णिमा के दिन? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा option number B is right answer, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि सुएज नहर की लंबाई की कितनी है? एक सौ दस किलोमीटर, एक सौ पचास किलोमीटर, एक सौ अड़सठ किलोमीटर या एक सौ पच्चीस किलोमीटर? तो दोस्तों जल्दी से बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी एक सौ Kilometre is right answer. इस क्वेश्चन की बात करें कि निम्न में कौन सा मुगल शासक राजपूत मां के गर्भ से जन्म लिए थे? शाहजहां व औरंगजेब, अकबर व जहांगीर, जहांगीर व शाहजहां या जहांगीर व हुमायूं। तो दोस्तों जल्दी से बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर होगा option number C is right answer. दोस्तों आज का क्लास कैसा रहा? अगर इसी तरह से और वीडियो चाहिए तो जरूर कमेंट करें। अगर चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन ऑल पर क्लिक करें। Thank you.